जै मैसेगी मेरे प्यारे दोस्तों स्वागाते आप सभी को हमारी यूटिव चैनल पे जहां परमीश्र के प्रेम को आप लोगों तक पहुचाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आप भी आपको बनाने वाले स्रिस्टिक करता के अपार प्रेम को महसुस कर सके और उन सभी आसिसो मैं सहकर अपने आपको वलिदान किया और इस वीडियो के दुआरा मैं आप सभी को उच्षाइद करने जा रहा हूं परमीश्र के कुछ बचनों से लेकिन उससे पहले मेरी जीवन से जुड़ा एक बात बताना चाहता हूं जिस वज़े से मैंने यूट्यूब पे वीडियो बनाना शुरू किया मैं हिंदू बेग्राउंड से बिलोंग करता हूं जहां मुझे बचपन से पुजा पाट में भाग लेने दिया जाता था और मैं अपने से बड़ो को फोलो करता था लेकिन मुझे किसी ने ये नहीं बताया था कि जिस परमीश्र ने मुझे बनाया हम ताकि जो खुशी मैंने पाई है जो आपार शांती और आनन मैंने प्रभी ये समय पाया है और जो प्रेम में हर दिन में हैसुस करता हूं वह हमारे सारे दोस्तों को भी मिले तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि कैनली सब्सक्राइबिंग और वीडियोस इफ यू आर नीव तो आवर चैनल जैसा कि हम सभी जानते हैं इंडिया में क्रिस्टिन पोपुलेशन मात्रट टू पर्शन ही है हम यह भी जानते हैं कि उनमें से आधे लोग यानि 1% लोग इसे सिर्फ धर्म के रूप में मानते हैं यानि सेस 0.5% लोग हैं उनमें से कई अपनी बुलाहाट यानि God's Calling को जानते हुए भी इस अंसार के समस्याओं में उलजे हुए हैं और जो सीरिसली डिसाइपल बनकर आगे बढ़ रहे हैं उन्हें भी अपने लोगों से सही सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है इसलिए मेरे मैसी दोस दोस्तो समय आ गया है खुद को पहचानने का अपने जीवन में परमेश्र के बुलाहाट को लेकर सीरिस होने का और किसी एक चर्श के साधारन मेंबर बनने के वजाए उनका सच्चा चेला बनने का दोस्तों परमेश्र के बुलाहाट अनुसर हम सभी आत्मिक योद्दा है जिसे अंदकार के सक्तियों की बिरुद लड़ने के लिए बुलाया गया है विए अगर हम अपने बुलाहाट को सीरिसली नहीं लेते हैं तो हम भूल जाते हैं कि हम कौन है और तब हमारा सत्रू हमें हर दिन आसानी से हराते रहता है जिस पकार आर्मी में बहुत सारे रैंक होते हैं उदाहरन कूप बारवर या सिपाही लेंस नायक नायक हविलदर नायक सुवेदर सुवेदर मेजर लेटन और कैपटन इत्यादी और जो आर्मी अपने देश के लिए कुछ कर गुजरने का जजबा रखते हैं वो खुद को इतना ट्रेन करते हैं कि प्रोमोशन ले भी करके कादिन नहीं बनाएंगे तो हम भी सिपाही से कवी मेजर नहीं बन पाएंगे यारी एक साधरन चर्च मेंबर से ट्रू डीसाइबल नहीं बन पाएंगे तो दोस्तो जाचीह अपने आपको कि कि से र 커피 आर्मी हो आप और कितने साल से उसे र rranck में हो आपका प्रम करके सकतियों को नास करता जाए और अगर आत्मिक ब्रीदिन नहीं हो रही है तो मियाज आपको मदद करने वाला हूँ ताकि हम प्रभू में साथ साथ आके बढ़ सके इसके पहले आए एक छोटा सा टेस्ट करते हैं हम सुबह से लेकर रात तक कितनी बार खाना खाते हैं दो दोस्तों इस टेस्ट से हमें यह दमदार रिजल्ट मिला है कि सरीर को खिलाने पर सारीर ब्रिद्धी होती है और सरीर हमें यूस करने लगता है जैसे कि आलसी होना नीम लगना सारीरिक अविलासाओ यानि फ्लैसली डिजायर्स के सिकार होना इतियादी ठीक उसी प्रकार आत्मा को खिलाने पर आत्मिक भृध्धी होती है और तब पवित्रा आत्मा हमें यूस करते हैं और हम पाप के ओपर बिज़े प्राप करते हैं तब हमारी आत्मिक रैंक बढ़ती है और प्रभ येस्व के नाम से सामर्थी कारियों का हम करने लगते हैं। दोस्तों जिस प्रकार एक फोजी को ट्रेनिंग की जरुत होती है हमें भी यानि स्प्रिश्यल वारियर्स को भी बाइबल ट्रेनिंग की जरुत पड़ती है ताकि हम अपना फांडेशन मजबूत बना सके और इसके लिए बेस्ट रोल मोडल हमारी येसु मसी है जिनोंने 30 साल की उमर तक खुद का फांडेशन इतना मजबूत बनाया कि उनका साड़े तीन साल का सेवकाई में उनके द्वारा एक दी गलती नहीं हुआ और सेवकाई स्टाट करने से पहले प्रभू होते हुए भी उन्होंने प्रमेश्वर पिता से पवित्रात मका अविश्यक लिया त कमफोर्ट जोन से बाहर निकल कर मुल्च चुकाना पड़ेगा तभी हम उनका सच्चा चेला बन पाएंगे बहुत हो गया सेतन के साथ पीस ट्रीटी जहां हमने कहा तुम मेरा कुछ मत बिगाड़ो मैं भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ूंगा हमें उससे डरने की को बाड़े सत्रू को मार गिराया बाइवल कहती है है बालों को तुम परमेशर के हो और तुम ने उस पर जय पाई है क्योंकि जो तुम में है वो उससे जो संसार में है बड़ा है दोस्तो एक सचा चला बनने के लिए मोल्ड चुकाने से कभी पीछे नहीं हटना चाहिए क्योंकि मोल्ड चुकाने पर ही हमें कीमती चीजें मिलती है और आए हम सरी के सासाथ प्रान और आत्मा को भी सही बोजन कौटिनियूसली खिलाए ताकि हमारा फाउंडीशन इतना मजबूत बने कि हम सरी द्वारा नहीं परंतु पईच्रा आत्मा द्वारा लीट किये जाए ताकि हम प्रभी यस्यों के प्रेम को लेकर उन तक पहुंचे जो अंधकार में है जो बंदनों में है जो असाहाई है और जो बेविशी और लाचारी के चलते अपने आपको नास करने पर तुले हुए है दोस्तो हम अंतिम दिनों में जी रहे है इसलिए अब समय आ गया है खुद को पहचारने का एक साधर मेंबर बने रहने के वजाए एक चेला बनने का अपने आपको इतना ट्रेन किजिए ताकि आप जल उठे उस मसी के प्रेम से और दूस्यों को भी चला सके जो अंधकार मे है जो असा है लेट्स विए होप चुदें मेरे मसी दोस्तों ये खास करके वीजियो आप सभी के लिए है और उन सब के लिए जिसको प्रभु ने चुना है अगर अच्छा लगए तो इस वीडियो को सेर किजिए उन सभी तक जो प्रभु के लिए कुछ कर गुजरना चाहत है आए मिलकर प्रभु का सचा चेला बने और प्रभु कि राज्य को और आगे बढ़ाए तकि प्रभू को इस धर्टी प्याने अगली वेडियो पे सब तक के लिए और आउंडे मैं मां अप टोव पल्क ए मैं थे म लट्सक के लिए है लेस्ट कर रूबह मैं झाल झाल